तो हाय फ्रेंड, जब भी आप कोई कंप्लेंट्स करते हैं कहीं भी पुलिस थाने में या फिर SSP ऑफिस में या कहीं भी आप जब भी कोई शिकायत करते हैं अपनी कोई भी समस्या को लेकर के, तो आपको लगता है कि वो कार्रवाई कहाँ तक पहुंची है, वो आप कैसे चेक करेंगे। जैसे मान लीजिए आपने थाने में एप्लीकेशन देके आए, आपने FIR दर्ज कराई है या फिर आपने SSP ऑफिस में जाके कराई है या जिला लेवल पर कहीं पर भी कराई है, और आप अब आप सोचेंगे कि मैं उससे कहाँ पूछने जाऊँ कि वो कार्रवाई जो है वो कहाँ तक पहुँची है। वो अब आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है, आप ऑनलाइन चेक कर सकते हैं कि पुलिस ने आपने जो का, कार्रवाई की है उस पर क्या एक्शन लिया है, कहाँ तक पहुंची है, क्या-क्या उसमें किया गया है, वो आप कैसे ऑनलाइन चेक करेंगे, ये हम आपको बताने वाले। तो डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, उस लिंक पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आप आ जाएंगे इस वेबसाइट पर। यहाँ पर देखिए मैंने जो लिंक दे रखी है वो एक जन सुनवाई वेबसाइट है, उसका एक ऐप्स भी है। तो जैसे ही उस पर क्लिक करेंगे आप यहाँ पर आ जाएंगे, या फिर आप जन सुनवाई टाइप करके भी उस वेबसाइट पर पहुंचेंगे। यहाँ पर इसको कुछ पॉपअप आता है, इसको आपको कट कर देना है। नीचे हम यहाँ पर देखेंगे तो नीचे की तरफ हम स्क्रॉल करेंगे तो हमें यहाँ पर ऑप्शन मिलते हैं। सबसे पहला है शिकायत पंजीकरण। अगर आप कोई शिकायत करना चाहते हैं तो उसको आप यहाँ से कर सकेंगे, लेकिन हमें शिकायत चेक करना है कि हमारी कहाँ तक पहुंची है, क्या हुआ है उस पर। तो शिकायत की स्थिति आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे, यहाँ पर सबसे पहले पूछा जाता है संदर्भ संख्या अंकित करें। अब ये संदर्भ संख्या क्या है इसके बारे में हम आपको बताते हैं कि क्या चीज है। देखिए, जब भी आप ऑनलाइन कोई कंप्लेंट्स करते हैं या फिर आप ऑफलाइन कंप्लेंट करते हैं, थाने जाकर के करते हैं, SSP ऑफिस में कहीं भी करते हैं, <clears throat> तो आप जैसे मान लीजिए ये एप्लीकेशन मैं गया देने के लिए, चाहे मैंने कहीं भी दी हो, ये एप्लीकेशन मैंने जाके दी है शिकायत के रूप में। उसके बाद इसमें आपका मोबाइल नंबर भी लिखा जाता है और मोबाइल नंबर के साथ ही जब आपकी ये कंप्लेंट दर्ज होती है, एक दिन 24 घंटे या 48 घंटे लग सकते हैं, उसके बाद आप एक मैसेज प्राप्त होता है। इस तरीके से आप देख पाएंगे यहाँ स्क्रीन पर, इस मैसेज में लिखा हुआ होता है संदर्भ संख्या। ये संदर्भ संख्या आपकी जैसे FIR नंबर होता है ना, कंप्लेंट नंबर, ये वही है, उसको आपको यहाँ पर फिल करना होता है और ये आपके मोबाइल पर आ जाता है। या फिर आप जब भी दर्ज करने जाए तो जो आपको लेटर रिसीव मिलेगा ना, उसमें भी ये संख्या लिखी हुई होती है, वो हमें यहाँ पर टाइप कर देना है शिकायत संख्या में। ठीक, शिकायत संख्या में आप जो भी आपको रिसीविंग मिलती है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है, जो आपने शिकायत करते समय दिया था ना मोबाइल नंबर, वो डाल देना है। ईमेल आईडी आप छोड़ सकते हैं। ये जो कैप्चर कोड लिखा हुआ है इसको आपको यहाँ पर डाल के सबमिट करने वाला जो नीचे बटन है इस पर आपको करना है क्लिक। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, अब देखिए अब यहाँ पर आपकी पूरा विवरण खुल जाता है। यहाँ पर सबसे पहले शिकायत संख्या, शिकायत आवेदक का नाम, यहाँ पर आप देखेंगे प्राप्त फीडबैक में ये लिखा हुआ आता है कि पुलिस ने क्या एक्शन लिया हुआ है। ये मुख्य विषय के रूप में लिख दिया जाता है कि मतलब हमने, मतलब पुलिस ने क्या कार्रवाई आपके जो आपने कंप्लेंट्स की थी उस पर क्या कार्रवाई की हुई है, ये यहाँ पर विवरण लिखा हुआ था। लेकिन अब आपको पूरा लेटर देखना है कि पुलिस ने पूरा क्या-क्या किया है, तो वो आप कैसे देखेंगे। यहाँ पर देखिए संलग्न पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दिख जाएगा कि आपने लेटर में क्या टाइप करवाया हुआ था, वो पूरी कॉपी यहाँ पर दिख जाएगी। दूसरा है यहाँ पर आख्या, आख्या पर अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो आपने लिखा हुआ है श्रीमान जी आख्या सादर सेवा में प्रेषित है, तो इस पर अगर आप क्लिक करेंगे और एक है संलग्न, जो है संलग्न लिखा हुआ है, इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे दो पेज खुल जाते हैं, एक वो जो आपने एप्लीकेशन दिया है और दूसरी तरफ वो जो पुलिस ने क्या-क्या लिख करके उसको फीड किया हुआ है, क्या कार्रवाई की हुई है, पूरी कार्रवाई की डिटेल्स दूसरे पेज पर वो लिख करके दे, देते हैं। और उस तरीके से आप इसमें पढ़ सकते हैं कि आपके, आपने जो कार्रवाई की है उस पर पुलिस ने क्या संज्ञान लिया हुआ है, वो पूरी डिटेल्स लिखते हैं, पूरी डिटेल्स उसमें लिख दी जाती है। तो इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं। हमारे चैनल पर आपको नॉलेजेबल वीडियो मिलते हैं, एक ऐसे वीडियो मिलते हैं जिसमें आपको आजकल जो हो रही चीज़ें, घटनाएं, सारी ए टू जेड आपको बहुत ही अच्छा ज्ञान प्रोवाइड कराते हैं हमारे चैनल पर। तो हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बगल में घंटी है उस पर क्लिक कर लीजिएगा। आपके मन में कोई सवाल है तो या फिर आप कोई अलग वीडियो चाहते हैं तो हमें कमेंट्स करके जरूर भेजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।